हेलो बच्चों, NEET MCQ सीरीज में आपका स्वागत है। आज हमारे पास एक क्वेश्चन है जो है match the following question, correct pair को मैच करके बताना है हमें। तो 2014 में आया था, चलिए पढ़ेंगे क्वेश्चन। ए है inner lining of salivary duct ciliated epithelium, B है moist surface of buccal cavity glandular epithelium, C है tubular part of nephron cuboidal epithelium, D है inner surface of bronchiole squamous epithelium. तो नीचे मैंने सबका एग्जाम्पल दिया हुआ है NCERT रेफरेंस के साथ। स्क्वैमस एपिथेलियम आपको होती है walls of blood vessel, air sacs of lungs. Cuboidal epithelium होती है duct of gland, tubular part of nephron in kidney. Columnar epithelium होती है आपकी स्टमक और इंटेस्टाइन में। सिलिएटेड होती है inner surface of hollow organs, bronchioles and fallopian tube. और ग्लैंडुलर एपिथेलियम होती है यूनिसेलुलर ग्लैंड्स के अंदर, जैसे गॉबलेट ग्लैंड या फिर गॉबलेट सेल्स या फिर मल्टी सेलुलर ग्लैंड जैसे कि सलाइवरी ग्लैंड्स। तो चलिए देखते हैं कौन सा सबसे ज़्यादा मतलब करेक्ट आंसर होगा या फिर जिस देखते हैं। तो इसके हिसाब से हमारा क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, यानी tubular part of nephron cuboidal epithelium. तो इसको मार्क कर देते हैं। तो thanks for watching, please like share and subscribe for more videos.